हलो स्टूडेंट वेल्कम टू आ क्लास सर इम्रान अकाउंट की क्लास हम 11 स्टाइंडर का इंट्रोड़क्शन ऑप बुक कीपिंग एन अकाउंटेंशी का फिर्ट चैप्टर कर रहे हैं जिसमें हमने अल्रेडी पार्ट वन बना दिया है यहां उपर आई बटन आता रहे हैं वहाँ पर भी चेक कर सकते हैं और नीचे डिस्क्रिप्शन में आपको वीडियो के लिंक मिल जाए भी चेक कर सकते हैं आज जो कर रहे हैं हम लोग वह पार्ट टू कर रहे हैं चैप्टर वन का इंट्रोड़क्शन टू बुक कीपिंग एन अकाउंटेंशी का जो की आपके standard 11 का new syllables के इसाब से हमने already इसके bookkeeping और accountancy के meaning, objective, features, कुछ definition और difference between bookkeeping and accountancy यह already हमने discuss कर दिया है आज जो हम करने वाले हैं वो है basic accounting terminologies यानि account के अंदर कुछ word होते हैं वो हम इस्तेमाल करते हैं अलग जो basically normal life है हम use नहीं करते हैं वो accounting terminology के बारे में आज हम पढ़ने वाले हैं, so without delay let's start our video बिस्मि ल्लाहिर्रह्मानि र्रहीम so in order to have a better understanding of accounting it is necessary to know the meaning of certain basic terms use in accounting तो business को या account को अच्छी तरह से समझ्य के लिए कुछ basic terms है जो आपको account के अंदर इस्तिमाल करने हैं जब हम normal practical sum करने जाएंगे इसका अभी तो हम theory कर रहे हैं जब हम practical sum करने जाएंगे तो हमें कुछ accounting word सब्दों का इस्तिमाल करना है मैं तो उसके बारे हम पढ़ने वाले आज तो पहला देख लेते हैं transaction transaction क्या है एक्षेंज ऑफ गुड्स एंड सर्विस बिट्वें टू पर्संस फॉर्म इसे हम transaction कहते हैं तो पहला ही word है exchange यानि लेना और देना क्या ले रहे हैं क्या दे रहे गुड्स एंड सर्विस यानि कमोडिटी बोल सकते हैं, आर्टिकल बोल सकते हैं वस्तू बोल सकते हैं, शीज बोल सकते हैं वह चीज़ आप exchange करते हो और service भी service for example bank आप bank में जाओगे तो bank आपको क्या provide करता है बच्चो service provide करता है होटल जाओ तो hotel में आपको क्या मिलती है service मिलती है खाना मिलता है वहाँ रहे सकते है ठीक है आप aeroplane में जाओ तो aeroplane वाले क्या देते हैं आपको two person for money or money is worth तो यहाँ पर हम एक्षेंज कर रहे है goods or service और दो बंदो की बीच में होगा minimum पैसा या money is worth equal to cash बोल सकते हैं हम लोग money or money is worth मतलब पैसा या पैसे के equal चेक बोल दो create card बो debit card बोल दो that is how money is worth तो यह चीज़ को हम बोलते हैं transaction any exchange of goods and service between two or more person for monies or monies वाद यह हमारा transaction है अब types of transaction दिखते हैं तो types of transaction है पहला type है monetary transaction जिसे हम cash transaction बोलते हैं और दूसरा type है अपका non-monetary transaction जहांपे cash involved नहीं है monetary transaction के अंदर भी दो type है एक है cash transaction और एक है credit transaction यानि बात तो पैसे की हो रही है मगर जब तुरंद payment आता है उसे हम cash transaction बोलते हैं और payment बाद में आता है तो हम उससे क्या बोलते है credit transaction यानि उधार पे लिए है सामान उसने ठीक है उधार पे लिए हैं अगर पैसा आज नहीं कलतो देने वाला हो तो यानि एक पैसे related है इसलिए हम इसे monetary transaction कहते हैं और दूसरा है non-monetary transaction जहांपे पैसा involved भी नहीं है आप पैसे की बाती नहीं कर सकते जैसे फॉर example बाटर transaction यह पुराने जमाने में चलता था आपके बाद चावल है और सामने वाले के पास गेहूं है तो आप चावल उसको देंगे थोड़ा और थोड़ा उससे गेहूं ले लेंगे इसे हम बाटर transaction करते हैं when goods are exchanged for goods is called as barter transaction और when goods and service are exchanged for money or money's worth तूरंद आया तो cash transaction पैसा बाद में आया तो credit transaction ठीक है तो यह तीन तरह का transaction है इसमें बाटर transaction पुराने जबाने में अभी नहीं चलता है तो इसे हम accountancy में इस्तेमाल नहीं करते हम accountancy में दो ही transaction इस्तेमाल करेंगे cash transaction और credit transaction ठीक है बच्छो अब आगे चलते हैं दूसरा accounting terminology जो basically use of the goods goods क्या है गोशे commodity है article है और things है in which trader trades commodity यानि चीज वस्तू जिसमें businessman trader यानि businessman deals trade करना यानि deal करना purchase and sales करना उसे हम goods कहते हैं जैसे एक sonar है sonar के पास क्या होगा goods gold होगा तो gold smith के लिए goods क्या हो गया gold हो गया दूसरा exam cloth merchant है cloth merchant के लिए goods क्या हो गया cloth हो गया तो जो बंदा जिसमें deal करता है उस चीज को वो goods बोलेगा हर कोई goods नहीं बोच सकता businessman जिसमें वो deal करता है वो उसी के लिए goods है बाकि सब के लिए goods नहीं है वो अभी मेरी car की factory है तो car में produce कर रहा हूं कार में produce क्यों कर रहा ओंढ। उसको बेचना है तो मेरे लिए goods हो गया बाकि सब लोग car ही बोलेंगे बगर मैं क्या बोलूझा मे. मेरे लिए goods क्युक्ब बना रहा हूं और बेच रहाँ तो trade-or trace करता है जिसमें deal करता वो commodity वो article उसे हम क्या कहेंगे goods कहेंगे अब types of goods देख लेते हैं यह आपके syllables में नहीं है मगर आपके knowledge के लिए आप समझें इसको there are six type of goods पहला है opening stock जो stock जो goods जब आप साल शुरू करते हो उस वक्त available रहता है उसे हम opening stock कहते हैं फिर साल के end में जो goods बिकता नहीं है unsold रहे जाता है क्योंकि साल का end का दिन है और माल भी खा नहीं तो उसे हम क्या कहेंगे closing stock कहेंगे पिर तीसरा है purchase आप जब goods purchase करते हो और पिसली आप manufacturer है तो businessman हमेशा raw material purchase करता है यानि कच्चा माल खरीदता है जैसे आपकी factory sugar किये तो आप क्या करेंगे sugar cane तो sugar cane आपके लिए raw material है तो यह purchase करोगे यह एक तरह types of goods है और sugar cane आपने खेट से मंगाया तो अगर खराब निकला तो क्या करेंगे इसको purchase return कर देंगे इसका और एक नाम है return outward फिर है sales तो अभी sugar cane मंगा लिए हमने और उससे sugar बना लिए sugar बना के क्या करोगे इसको base होगे तो sales एक अरक type of goods हो गया फिर six है sugar आपने बेचा तो obviously सारे sugar थोड़े बहुत खराब होगे तो customer फिर आपको क्या कर देगा return कर देगा तो उसे हम क्या कहेंगे sales return इसका और एक नाम है return inward तो इस तरह से छे type के goods हैं इसको भी याद रखें आप लोग अभी एक company assumption ले लो इसको बच्चो यह आपकी company है इसको business बोलो organization बोलो factory बोलो company बोलो form बोलो या industry बोलो तो यह आपके लिए form industry company जो भी है तो यह business start करने के लिए आपको पैसा लगता है उस पैसे को हम capital बोलते हैं तो businessman start करता है इस business को जब वो पैसा company में देगा उसे हम capital कहेंगे और जब वो पैसा company से निकाल देगा तो हम उसे drawing कहेंगे इसको और अच्छी तरह से समझाता हो यहाँ देखो input in the business to start the business यानि business के अंदर input करना यह owner ही है दोनों ही owner के लिए consider होता है मगर दोनों का अलग लग नाम है capital क्यों capital कहते हैं उसे वो business start करने के लिए business के अंदर दालता है input करता है यह वड़ियाद रखना input क्या-क्या input करता हो cash लगाता है business start करने के लिए पनीचल लगाता है बिजनेस के अंदर, बिल्डिंग खरीदता है बिजनेस के लिए, मशिनरी खरीदता है बिजनेस के लिए, तो यह सब वो इन्पुट करता है अपने बिजनेस के अंदर, तो जब ओनर अपने बिजनेस में इन्पुट करेगा cash या assets, उसे हम capital कहेंगे, और जब ओनर बिजनस से पैसा निकालेगा क्या withdraw from business for personal use cash and goods यानि business से वो निकाल रहा है क्या क्या निकाल सकता है वो cash and goods और किसके लिए personal use के लिए condition होना चाहिए बच्चो पर्सनल यूस के लिए अपने ही business से बंदा जब पैसा निकालता है उसे हम drawing कहते है ठीक है यह वर्ड आगे पूरे bookkeeping and accountancy जब तक आप करोगे दो वड़ हमेशा चलेगा आपका capital और drawing capital क्या है amount invested in the business to start the business drawing क्या है withdraw from the business for personal use और withdraw वड याद रखे cash और goods ही होना चाहिए और कोई withdraw नहीं होना क्योंकि अपने business से आप पैसा नहीं कहा सकते है personal use के लिए और goods जिसे मैंने example देदा और मैंने car अपनी personal use के लिए निकाल लिया या मैंने मेरे friend को gift कर दिया तो friend तो मेरा personal ही हो गया ना वो तो मैंने personal नीजे इस्तिमाल के लिए कोई चीज निकाल रहा हूँ तो उसे हम क्या कहेंगे drawing कहेंगे दो important word याद रखना तो capital drawings का definition आपके textbook में दिया वहां से भी आप पढ़ लेना आगे चलते हैं वापिस example लिया हूँ मैंने अपनी company का तो इस company के उपर दो important term है एक है liabilities और एक है assets liability और assets क्या है liabilities का मतलब होता है loan आपने इस business के उपर क्या-क्या loan है पहला loan में ने बदा दिया ऐसा owner अगर पैसा दाला तो capital बोलते हैं तो capital भी एक तरह का loan है business के उपर क्यों capital loan बोलते हैं हम लोग क्योंकि owner जब आप अपना उपर example ले लो आप अपने business में पैसा input करोगे तो आपका मकसद क्या होगा आपको वो पैसा जो आपने इंवेस्स किया है उसको return लेना है में तो business हम दीरे दीरे निकाल लेंगे in the form of profit तो capital भी एक तरह का loan है तो उस सारे loan का हम क्या बोलते हैं liabilities बोलते हैं और assets assets है ने property यानि जाए-जाद हमारी जमीन cash इस हमारी property है तो यह दोनों का term समझना है आपको इसके अंदर दो word यूज करते हैं हम लोग solvent और insolvent करके तो यह दो term है क्या उसको समझाता हूं मैं आपको solvent किसे कहते हैं इंसॉल्वेंट किसे कहते हैं बचो यह समझ मैं आपको liability यानि loan assets यानि property तो आप मैं आपको यह समझाओ solvent और insolvent क्य आपके पास और liability यानि loan loan कितना आपके पास 40,000 अब बच्चो यह अब suppose assumption लो कि आपको company आजकाज बंद करना है तो जब आप company आजकाज आपको बंद करना कोई भी reason हो सकता है आपको जाना है या lockdown हो गया या coronavirus आ जो भी है अब आप company बंद करके का हो जाने वाले तो मगर आप अपना property बेच होगे आजकाज तो आपको 50,000 मिलेगा और फिर क्या करेगा आप उस 50,000 से आप अपनी liability paid कर सकते हो फिर भी आपके 10,000 बच गया यानि 10,000 बचा वो मेरे लिए important नहीं मेरे लिए important क्या है मैं loan पूरा clear कर सकता हो कि नहीं कर सकता हो हां यहां पे मेरे loan clear कर सकता हूं तो इस चीज को हम solvent बोलते हैं जब आपका asset आपकी liability से जादा हो या equal हो तो solvent का मतलब होता है when your asset is greater or equal to your liability that company is called as solvent तो solvent का simple definition ही याद रखे कि जब आपकी assets आपकी liability से जादा या equal हो क्योंकि company बंद कर रहे तो यह ज़रूर नहीं है हमारे पाइसा हो आपकी liability भी clear हो क्योंकि loan अपने उपर नहीं है अपनों एकदम clear mind रहने गए तो इस चीज को इस बंदे को हम solvent बोलेंगे या इस company को भी हम solvent बोलेंगे क्योंकि solvent आप इंसान के लिए भी यूज करते हो company के लिए भी यूज करते हो तो when your assets is greater than or equal to your liability that firm is called a solvent firm और that person is called as a solvent और इसका opposite होता है insol इसका opposite insolvent क्या है example लेते पहला अब यहां पर तो का example में आपके assets है आपके पास 50,000 मगर आपकी liability यहां पर बच्चों कितना सत्तर हजार यानि property पचा हजार की और loan सत्तर हजार यानि लोन जादा यहां पर अभी आपका यानि property बेचने के बाद भी आप अपना loan clear नहीं कर स लगते हो तो उस चीज़ को हम insolvent बोलते हैं when your liability is greater than asset then insolvent आप इस चीज़ को हम क्या बोलेंगे insolvent ठीक है liability जब assets से जादा होती है तो वो company को हम क्या बोलते insolvent company या person को बोलेंगे तो insolvent person बोलेंगे तो यह दो वर्ड आपके definition है आपके टेक्स होगा आप पढ़ देंगे इसका definition example मैंने समझा दिया solvent यानि आपका assets equal or greater to liability होना चीए या और insolvent में क्या होगा आपका liability greater than your assets ठीक है बच्चो अब आगे चलते हैं वापिस से मैंने example यह company का company के दो मैंने आपको starting मता है liability यानि loan और assets यानि property अब liability कितनी तरह की होती है वो हमें जानना है तो यहां पर आप देख लो एक है fixed liability दूसरा है current liability तो आपके पाद दो तरह की liability होती है एक fixed है और एक current है fixed liability यानि जो लंबे समय तक रहती है company के उपर जैसे मैंने बताया था capital capital fixed liability है क्योंकि मालिक जब पैसा invest करता company के अंदर तो वो तुरंद पैसा नहीं निकालेगा वो धीरे धीरे in the form of profit यानि मुनाफ़ा हर साल कमाते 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 अपना पैसा वो वसुल लेगा तो यह कई साल का प्रोसीजर है तो company धीरे धीरे करके इसको पैसा देने वाली है तो liability का मतलब वही होता है कि आपको पैसा return करना है आपने आज लोन नहीं है तो धीरे धीरे return करेंगे और कई लंबे समय तक चलेगा कई साल तक चलेगा तो से हम क्या बोलेंगे fix liability example दिया मैंने capital और एक example दे दू fix liability का loan जैसे आप bank loan वगेरा लेते हैं आपके घर में housing loan वगेरा लिया होगा तो housing loan तो एक दिने और रीपेट नहीं होता है 20 साल 25 साल 15 साल कई साल तक चलता है तो इसको भी हम क्या बोलेंगे fix liability फिर बात करते है current liability की current liability यह नहीं short term liability जो एक साल से कम हो fix liability एक साल से ज्यादा चले current liability एक साल के अंदर अंदर आपको इसको repayment करना है for example यहां पे लिए मैंने creditor creator है bills payable है bank overdraft है वह सारे एक्जामपल है current liability की यहां पर मैंने लिए creator creator का example इसलिए है मैंने तो creator पहली बाद आपको textbook में accounting time में है creator इसका meaning भी समझने आपको तो creator का मतलब होता है supplier हम as a businessman as a business हम अपनी company के लिए कच्छा माल लेते है raw material तो वह बंदा होता supplier यहां पर example लेता हूं आपको जैसे मैंने example लिए तो sugar factory तो यह factory आपकी sugar factory है तो आपको sugar factory के लिए कच्छा माल क्याच यह शुगर केंची है तो शुगर केंच कहां से लाएंगे हम लोग farming से खिती बाड़ी से तो खिती बाड़ी से जो हम शुगर केंच लेंगे किसान वगेरा से तो वह बंदे से हम वह goods को supply करवा रहे हैं तो यह बंदा हो गया supplier और accounting term में हम इसे क्रेइटर यानि वी इसको तुरंट पेमेंट नहीं करते हैं हम उसको बोलते हैं उधार ले लो हम आपको पेमेंट बाद में करेंगे तो क्रेइटर बहुत ही important person है आपके business के लिए क्योंकि अगर आप manufacturer हो आपकी जो फैक्टरी वगेरा है तो फैक्टरी वगरे में अगर कच्छा माल आया ही नह तो यह हमेशे अगना creator बहुत ही important person है अपने business के अंदर तो इस तरह से मैंने आपको fix liability बता ही current liability बता है fix liability एक साल से बाद दीरे दीरे आप paid करोगे current liability within a year आपको payment करना होता है बच्छो एक चीज़ और बता दू एक और liability होती है contingent liability इसके बारे में बता दू यह भी आपके बुक में contingent liability का मतलब अब यह दो liability है fix liability करना है यह आपको payment करना ही है at any cost payment देना ही है यह लोग छोड़ने वाले नहीं आपको creator यह भी छोड़ेगा नहीं आपको bank से लोन लिया तो bank मी नहीं छोड़ेगा और owner तो company का मालिक ही है वो भी दिरे दिरे पैसा ले ही लेगा मगर ऐसी liability शायद भरना पड़े शायद ना भरना पड़े liability may or may not occur in the future date ऐसी liability शायद आपको देना पड़े शायद ना देना पड़े future date में उस liability को हम बोलते contingent liability आपके textbook में example दिया हुआ है वो एक textbook में example इस तरह दिया हुआ है कि आपने आपकी company में कुछ worker है उन्होंने लफड़ा वगरा कर दिया तो वो बोलते हैं कि भाई हमें हमारा compensation दो company लफड़ा हो गया accident हो गया उनका तो हमने बोला कि भाई यह accident ऐसा नहीं हौआ वह बाहर हुआ है ऐसा हो खुछ भी लफड़ा हो गया तो अब वह लफड़ा हो गया तो आप court में चले गया case अब court में decision pending है court आपके favor में decision ले सकता है court worker के favor में decision ले सकता है अगर worker जीत गया तो आपको वह payment compensate करना पड़ेगा worker को और अगर आपके जीत गए तो आपको payment करने की जरूरत नहीं है यानि यह liability को हम बोलेंगे contingent liability शायद देना पड़े शायद ना देना पड़े तो contingent liability भी याद रखे यह भी आपके textbook में definition पड़ सकते हैं तो आपको मैंने बता है liabilities के बारे में अब बात करता है assets assets के property owned by a business for a business purpose जैसे liability liability उधार है OBS liability amount payable आपको देना है तो उस तरह से asset के asset property है business की property है business के लिए इस्तिमाल होने चाहिए यह वड़ याद रखना है आप लो क्योंकि देखो building होती है building office के लिए इस्तिमाल होती है residential purpose के लिए इस्तिमाल होती है तो owner के पास घर का building जहां हो रहता है वो building वो उसकी personal है और owner का एक office होता है जो building में होता है वो भी एक building है तो दोनों अलग चीज़ हैं तो वो आपको compare include नहीं कर देना दोनों को तो asset वही asset को हिलाएगा ज जो business इस्तिमाल में हो ठीक है घर वाले इस्तिमाल को asset हम नहीं बोलते हैं तो assets याने property use for the business purpose ठीक है assets के भी तीन टाइप है पहले टाइप है fixed asset जिसे हम non current asset बोलते हैं दूसरा है आपका current asset और तीसरा है आपका fictitious asset fixed asset as usual कई सालों तक चलेगा आपके पास जैसे furniture, building, machinery, गुडविल यह सब आपके fixed asset है इनका example लिया है यहां पर मैंने देख एक example लिया goodwill, building भी है, machinery भी है, furniture भी है, car भी है, ठीक है, वह सब fixed asset है, मगर goodwill का example लिया है इसलिए क्योंकि goodwill भी आपके textbook में इसका accounting term है, तो इसको भी समझाते हैं चलों फिर आगे चलेंगे, तो goodwill क् reputation of the company, as a name of the company, यह goodwill एक company का नाम होता है, जिसके बदोलत company पैसा कमाती है, for example, आप किसी अंजान सहर में चले गए, और उस सहर में गए, इंडिया में निक, इंडिया कहीं भाहर ले दो, और आपको भूक लग रही है, तो आप एक road पे खड़े हो, left side में एक burger की दुकान है, x y z burger, और right side में एक mcdonald burger, तो बच्चो आप x y z burger खाना चाहोगे या mcdonald, obviously mcdonald, क्योंकि आपने mcdonald का नाम सुना हुआ है, x y z का नाम नहीं सुना हुआ है, क्या बनाता है, क्या मालूम, मगर mcdonald brand है, एक नाम है, तो ये नाम के वज़े से company को पैसा मिलता है, उसे हम क जा करेंगे goodwill, reputation of the company, जैसे यहां पर domino's ले लो, car में honda है, maruti है, ये एक नाम है, brand है, bike में dupe bike है, honda bike है, एक नाम है, brand होता है, तो उस नाम के वज़े से अगर business पैसा कमाता है, उसे हम goodwill कहते हैं, और ये थोड़े समय के लिए होता नहीं, ये लंबे समय तक चलते आता ह current asset का example लिए है, मैंने data, ये data भी मेरा current asset है, यानि इसका भी पैसा आपको एक साल के अंदर आ जाता है, जैसे यहां पर example लिए था मैंने creator, इनको एक साल के अंदर repayment करना है, तो उसी तरह से data यानि customer, data कोने पहले बाद तो customer जिसको हमने यहां पर उद्धार पर माल sold किया है we sold goods on credit to a data, we purchase goods on credit from creator, creditor ये बंदे से हम लोग purchase करते हैं उधार पे, और data को हम उधार पे sold करते हैं, यह दोनों important character है हमारे business के लिए, इनके बिना business चलेगा नहीं है न, अगर कच्छा माल लिया ही नहीं, तो goods produce ही नहीं होगा, ठीक है, goods produce कर लिए है, और customer ही नहीं रहा, तो किसको बेचोगे, तो ये दो बहुत important है creator और data, ठीक है, तो data current asset है, क्योंकि हम data को जब उधार देते हैं, तो इसको जो time period देते हैं, वो एक साल के अंदर गई देते हैं, एक साल से ज्यादा का time period नहीं दिया जाता data को, तो एक साल के अंदर अंदर आपको data से पैसा rare entry है, इसके बार में ज्यादा discuss नहीं करेंगे, मैं आता हूँ फिर से data के उपर, data से related equal entry है आपके textbook में, वो है आपकी bad date के entry, bad date क्या है, पहले definition पढ़ लेता हूँ, textbook में भी है आपके आपके पढ़ लेना, bad date is irrecoverable amount from data, यानि data जो बंदा, इसे हमने माल उधार पे sold किया था और, अब आज वो payment की बारी आई, तो वो payment नहीं कर पा रहा है, उस चीज़ को हम बुलते है, bad date, यानि data से जो पैसा आप recover नहीं कर सकते हैं, उसे हम bad date कहते हैं, अब data आपका payment करने वाला नहीं, क्योंकि customer बच्चो एक नहीं होता है, बजदस में कई हजारों customer होता है, आप नॉर्मल आपके दुकान में देखें, क्रियाने वगेरा के वे, तो वहाँ पे भी कितने customer आते हैं, एक दो तो नहीं आते हैं, 100-200 तो customer आती हैं, और, सारे के सारे payment तो नहीं करते हैं, सब कोई नहीं कोई इसमें उधार वाला ही रहता है, भाई कल ले लेना, परसो ले लेन तो ऐसे बहुत सारे customer से, एक दो नमूने निकल देने, जो बुलते हैं, पैसा देते नहीं है, भाग जाते हैं, तो उन नमूनों को हम बोलते हैं, उस नमूनों से जो नुकसान होता है, उसे हम bad date कहते हैं, तो bad date क्या है, irrecoverable amount from data is called as bad date, ठीके बच्छो, आगे चलते हैं भी, next accounting time है, हमारा profit or loss, यह तो आपने दस्वी, नवी दस्वी में पढ़ा होगा, profit किसे कहते हैं, loss किसे कहते हैं, यहाँ भी देख लेते हैं, profit का मतलब है, when your selling price is greater than your cost price, it's called as profit, example यह देखो मैंने selling price, याईनि आप 100 रुपे में माल बेच रहे हो, और उसको बनाने का खर्चा है, साट रुपेया, यानि 40 रुपेया क्या होगा, profit, और loss में क्या हो जाएगा, उल्टा हो जाएगा, cost price is greater than selling price, यानि बनाने का खर्चा, selling price से जाधा है, यहाँ पर example लिया है, मैंने जगो cost price, यानि बनाने का खर्चा 200 हुआ, और market में जाके, आपने किते में बेचा है, इसको receivable, from services provided, and received interest, dividend, commission, etc, amount received or receivable, यानि मिल गया, या मिलने वाला पैसा, किस चीज का, जो आपने service provide की है, आपने goods वगेरा बेचा होगा, आपने जैसा hotel है, तो hotel में आपने service provide की होगी, खाना दिया होगा, तो customer आपको पैसा देने वाला है, या दे दिया, और हमने bank में पैसा रखा तो उसका interest मिला, हमने share खरीदा तो उसका dividend मिला, हमने माल बेचा तो उसका commission मिला, तो इसे हम क्या कहेंगे, income कहेंगे, और फिर revenue है, revenue का मतलब income received from sale of goods and service to customer, अदो को revenue और income में दो फरक है, income आपको कहीं से भी पैसा आएगा, ब्याज में बैंक में रख करेंगे, उससे आ सकता है, आपने share खरीदा dividend से पैसा आ सकता है, कहीं से भी आ सकता है, मगर revenue यानि आपने goods sold किया, या service provide की customer को, जो आपको normal customer है, उससे जो पैसा आता है, उससे हम revenue करते हैं, यानि हम यह पैसा कमा रहे हैं, और income तो आप कहीं से भी generate कर सकते हो, bank में पैसा बखके, share करीद करके, ठीक है बच्छो, यह होगे income और यह revenue, अब चलते हैं, अगला accounting term के लिए, जो की है discount, यह भी आपके textbook में दिया हुआ है, discount का मतलब है, concession or allowance given by the seller to purchaser, purchaser any customer, तो दुकानदार customer को disconcession देता है, छूट देता है, माफ करता है, allowance देता है, तो जैसे 100 उसको 90 रुपे में बेज दिया, तो वो 10 रुपे क्या है, उस 10 रुपे को हम discount कहते हैं, तो 10 रुपे कम हो गया न, तो seller के नुकसान, और customer के लिए फाइदा, तो इस चीज़को हम discount बोलते हैं, अब बच्चो discount भी दो तरह के होते हैं, पहला discount है, trade discount, it is the allowance given on catalog price or list price, जो starting में प्रोडक्ट होता है, उस वक एक भाव होता है, उसे हम catalog price बोलते हैं, जब फेक्टरी में एकदम, starting stage में जब वो product होता है, उस price को हम catalog price या list price बोलते हैं, उस चीज़को हम discount allowance होता है, उस चीज़को हम trade discount बोलते हैं, और यह basic लिए अगर समझने के लिए आपको एक chain बताता ह हो में goods का एक chain होता है, goods manufacturer से wholesaler के पास जाता है, wholesaler से retailer के पास जाता है, retailer से फिर customer के पास जाता है, तो यह chain के अंदर, जो starting chain है हमारा manufacturer और wholesaler, हम इसको एक ही बोलते हैं, तो manufacturer या wholesaler से जब माल retailer के पास आता है, उस वक trade discount दिया जाता है, क्योंकि retailer खुद अब इस्तिमाल नही बेचने वाला है, तो उस वक्त जो discount दिया था, उसे हम trade discount कहते हैं, और सबसे important चीन्स है, आपकी bookkeeping में यह याद रखना, यह point है, क्या point है, trade discount does not appear in the books of account, आप अपने books of account में calculate तो करेंगे trade discount, मगर इसको कहीं भी भी लिखते नहीं हम लोग, यह बहुद important point है, हमेशाद रख तो trade discount never appear in the books of account, यह word याद रखना, और trade discount, catalog price या list price पर दे जाता है, यानि manufacturer या wholesaler, जब retailer को माल बेचता है, उस वक्त जो discount होता है, उसे हम trade discount कहते हैं, फिर दूसरा है हमारा cat discount, it is allowance given for the spot payment, अब इसको समझो, retailer से माल अब customer के पास जा रहा है, तो अब किराने वाला normal local area को माल बेच रहा है, local public को माल बेच रहा है, तो local public से वो चाता है कि तुरंट payment मिल जावे, spot payment मिल जावे, तो बंदा spot payment देगा भी क्यूं देगा, आजकल customer भी शाने होगे, तो customer बोलता है, ठीक है मैं दूँगा अभी तुरंट पाइसा, मगर मैं इतना नहीं इतना दूँगा, कम करके दूँगा, तो उस चीज़ के लिए है, वो discount को हम बोलते है, cash discount, यानि तुरंट payment हो रहा है, तुरंट वहापे discount दिया जा रहा है, अब important चीज, cash discount appear in the books of account, आपको cash discount ही लिखना होता है, books of account में, जब आप record करोगे, तो आप स्रिफ cash discount record करोगे, trade discount record नहीं करोगे, ठीक ह बच्चो record अलग चीज़ है, calculation अलग चीज़ है, calculate होगा, दोनों ही discount calculate होगा, मगर record कौन सा होगा, स्रीफ और स्रीफ क्या discount, trade discount record नहीं होगा, ठीक है, आगे चलते हैं, अब अगला accounting term देखते हैं, expenditure, expenditure क्या है, an amount spent by business for any consideration received by business, यानि आपने कुछ भी चीज का इस्तिमाल किया, consideration यानि आपको कुछ भी consideration मिला, इसका example समझाता हूं, जैसे आपके यहां कोई आके काम किया, तो आपकी company में काम कर रहा है, आपको consideration मिल रहा है, तो उसके बदले में उसको क्या देंगे, आप salary देंगे, wages देंगे, पगार देंगे, तो आपको consideration मि क्या देंगे, तो इसके बदले में फिर आपको क्या देना पड़ेगा, उसको salary देने पड़ेगी, तो salary आपके लिए क्या expenditure है, दूसरा example बताता हूं, जैसे आप रिक्षे में कहीं से travel करके, यहां पे आए, एक जगे पे आए, तो रिक्षाल आप से क्या लेगा, भाड़ा लेगा, है न, वो आपके लिए expenditure है, क्योंकि वो आपको उसके consideration मिला है, कि वो रिक्षाल आपको यहां छोड़ के दिया है, तो उसके बदले में आपको रिक्षे का भाड़ा देना है, और भाड़ा देर हो, यानि आपके लिए क्या होगा, expenditure हो गया, तो an amount spent by a business for any consideration, issued by the business, बिजनस को जो भी consideration मिलें, जैसा आप electricity power इस्तिमाल करते हो, तो वो consideration मिल रहा है आपको, ठीके, तो उसके बदले में आपको light wheel भरना पड़ेगा, तो वो हमारे लिए क्या expenditure है, अब expenditure के types क्या है, तीन तरह के types है, पहले type देख लेते हैं, पहले capital expenditure, यह expenditure आप one time करते हो, यान नहीं पूरे business में यह एक ही बार होता है, इसके उपर expenditure, तो one time expenditure बोले तो, purchase of fixed asset, है ना, अभी आप लोग के घर में, यह आपका खुद का एक घर हो, तो आप खुद का घर कितने बार खुदेगा, एक ही बार खुदेगा ना, भार भार तो नहीं खरीद होगे, या for example, यह आ इंदर fixed asset होता है, land, building, machinery, furniture, car, यह one time expenditure, गड़ी गड़ी नहीं होता है, और इसके उपर जो benefit मिलता है, वो long period तक मिलता है, आपने एक बार machine खरीद ली, आप उससे goods produce करते रहो, साल, दो साल, तीन साल, दस साल, तो इसका benefit आपको लंपे समय तक मिलता है, एक more than one year, it is considered as a long period, एक साल से जादा है, तो आप consider the long period के लिए, example, building, furniture, machinery, etc, तो इसे हम क्या बोलेंगे, capital expenditure, दूसरा है, आपका revenue expenditure, यह regular expense है, यानि हर मेने होता है, हर मेने salary दो, हर मेने rent भरो, हर मेने light will भरो, ठीक है, तो यह regular expenditure है, हमारा, normal day-to-day operating expense, आपका day-to-day operating expense के लिए, आपका business का यह ख अगर नहीं की बात कर रहा हो, तो हर मेने पगार भरो, हर मेने light will भरो, अगर नहीं भरोगे तो आपका business नहीं चलेगा, operating business यानि business को चलाने का खर्चा, यह बहुत important है, यह important है, क्योंकि यह नहीं होगा तो आपका business ही नहीं चलेगा, benefit for short period, और हम expenditure हर मेने भर रहे हो, तो benefit ह हर मेने का होगा, जैसे fixed asset मेने किया, अब रहे हर साल मुनाफ़ा मिलते रहेगा, मगर इसका benefit, expense चोटा है, तो benefit भी चोटा होगा, example, rent है, salary है, electricity bill है, third example, deferred revenue expenditure, basically revenue nature, revenue nature यानि चोटा कर्चा है, benefit for three to four year, अब इसका benefit एक साल नहीं, तीन से चार साल तक चलता है, लंबे समय तक नहीं चलता है, तो या तीन साल या चार साल तक चलेगा, तो उसे हम deferred revenue expenditure बोलेंगे, example यह है, advertisement, research, इसको तरह अच्छे समझा दो हूँ, मैं, हम कोई भी चीज़ का, आप लोक, normally आगर आप टीवी पर कोई ad वगएरा देखते हो, तो उस ad का impact आपके दिमाग पर, साल दो साल ही रहता है, इसका best example बता रहा हूँ, deferred का मैं, advertisement का impact, आपके दिमाग में दो साल, तीन साल तक ही रहता है, उसके बाद नहीं चलता, फिर आप वो product को भूल जाते हो, तो यानि company को, उसका फाइदा, उस advertisement का फाइदा, दो से तीन साल ही होगा, उससे ज़्यादा नहीं होगा, है न, advertisement छोटा ही खर्चा होता, ज़्यादा बड़ा खर्चा हो नहीं होता, इसलिए इसको revenue कहा गया, मगर इसका benefit दो तीन साल तक रहेगा, नए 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 product आते हैं, जैसा ड्यूक भाई गाई थी पहले, तो ड्यूक बाई के क्रेज चला, फिर FZ, फिर बजाच, 200, पलसर, तो वो क्रेज चलता है, और उनका demand पर्टिकुलर पीरेड में रहता है, दो साल, तीन साल, जैसे ज़्यादा एड्विडेश्मेंट का वो impact खतम होता है, तो वो product भी sold करना बंद हो जाता है, दूसरा best example लेलो mobile का, अभी apple mobile लेलो, apple mobile लेलो पहले के हर साल वो एक नया product launch करता है, तो पुराना product भूझ जाती public, तो यह advertisement example है, different revenue experience, यहाँ पर और एक्जामपल लेले हैं मैंने research, आप कोई भी नया product जो launch करते हो, जैसा अभी lace की बात करते हैं, Lays हमारे जाइम पर होता था, नॉर्मल Lays ही होता था, मगर आज के टाइम पर Lays नहीं रहा, Lays टेमेटो लेज बन गया, जिंजर लेज बन गया, ओनियन लेज बन गया, मसाला लेज बन गया, कितने सारे लेज बन गया, तो company क्या करती है, अपने product के ओपर खुद research करवाती है, कि भाई मुझे अपर नया product launch करना है, तो इस पर आप research करो, ठीक है, तो वो कुछ बंदेलों को इलाकों में बेजती हैं और research करती हैं, तो आप पहले क्या करते हैं, उनलोग बना लेते हैं product को, और बनाने के बाद public को free में test करवाते हैं, आप मौस बगरे में गया होंगे, या railway station या कोई बड़ी बड़ी जगह पर आप जाएंगे, तो आपको देखे हैं, आपको test करवाते हैं, और आपसे फिर review लेते हैं, कि आपको कैसा लगा, अच्छा लगा, खराब लगा, नमक ज़ादा है, या यह ज़ादा है, whatever, तो वो यह research करते हैं, कि पब्ली को यह चीज़ पसंद आ रही है, नहीं आ रही है, तो एक बार research हो गया, तो फिर वो प्रोड़कों लाँच कर देते हैं, अब वो research दुबारा न expenditure का, ठीक है बच्छो, तो यह expenditure का हमने example लिया, आगे चलते हैं, अब है आप मारा trading concern और not for profit concern, यह क्या है, trading concern का मदब होता है, जो company, trading concern यानि company, जो company को मुनाफ़ा चीए, profit कमाना है, earning a profit, उसे हम trading concern कहते हैं, यानि उनका intention सिप पैसा कमाना है, उसे और बाकी चीज़ से लेन देना नहीं है, not for profit का मकसद होता है, कि वो service, they provide a service to the society, वो society का भले के लिए काम करते हैं, जैसे आपने trust अगेरा देखा होगा, वो सारे trust रहते हैं, hospital होते हैं, जहां पर free में या सस्ते में इलाज होता है, तो यह example है, आपका trading concern का, जो मुनाफ़े के लिए काम करते हैं, और not for profit, जो society का benefit के लिए काम करता है, आप देखेंगे, बच्चे लोगों को fees provide करते हैं, college बगेरे कि अगरीब बच्चा नहीं भर सकता है, और hospital में ने दिया example, और भी कुछ help रहेगी, तो यह जो organization and not for profit concern, यह उनको help करके देती हैं, accounting year, यह आपका basic accounting terminology में important है, accounting year, accounting year, यानि जिसमें 12 मेना हो, उसे हम accounting year कहते हैं, it comprise of 12 months, तो accounting year भी दो type के हैं, उसको भी समझे, पहला है calendar year, जो आपके घरों के दीवालों के उपर टंगा होता है, calendar, उस calendar को अगर आप देखेंगे, शुरू होता है January में, और अब खतम हो रहा है और December में, तो starts from 1st January and ends on 31st of December, इसे हम calendar year बोलते हैं, और बच्चों January से December, आप count करों कितना मेना हो, 12 मेना हो, और जो second है आपका, वो है financial year, जो हम bookkeeping of accountancy में करने वाले, आपको ये साल याद रखना है, ये साल क्या है, ये start होता है 1st April को, और ends होता है 31st March को of the next year, क्योंकि April से कर आप count करोंगे 12 मेना, तो माच तक जाएगा, no doubt, मगर बीच में December क्रॉस हो जाता है, तो इसलिए हम इसमें last word यूज़ करते हैं, next year, तो अगर ये 1st April 2020 को शुरू हो रहा है, तो खतम होगा 31st March 2021 को, तो यानि साल क्रॉस हो गया, इसलिए वर्ट याता है next year, anyhow, अपरेल से अगर discount करेंगे तो ये भी कितना मेना होता है, 12 मेना होता है, तो ये accounting है, इसको भी याद रखे, theory आप टेक्सबुक से पल डें deeply, एक और accounting term में ये आपके टेक्सबुक में नहीं दिया हो, extra में बता रहो, मगर ये account आगे चलके आपको जो प्रैक्टिकल सम है तो वो आएगा, वो है life stock, life stock क्या है, animal which are used in the business, it is called as a life stock, example ले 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 थे, dog, goat, cow, etc, dog यानी watch dog, watchman होता है, जैसे वैसे watch dog होता है, आपकी factory वगएरे में चोरी वगएरा नहों, तो इसलिए हम ये कुत्ते वगएरा पालते हैं, तो ये business के इस्तेमाल हो रहे है, goat वगएरा है, goat वगएरा से हम लोग milk वगएरा निकालते हैं, वो milk हम यूज करते हैं business के लिए, काओ है, काओ से भी हम milk वगएरा निकालते हैं, camel होता है, traveling के लिए, तो जो भी जानवरों का इस्तिमाल करते हैं हम लोग बिजनस में, उन जानवरों को हम बोलते हैं life stock, ठीक है, यह सारे accounting term खतम किये, so thank you for watching the video, inshallah next video से हम लोग हमारा second chapter बनाएंगे, hope so यहां तो कोई doubt नहों, thank you, thank you for watching the video, God bless you